Hello everyone, I am Brijesh. In this video we are going to start class 8 math exercise 14.2 with question 4. In this question we have factorize. तो हमें यहाँ पर कुछ एक्सप्रेशन गिवन है, इनको हमें फैक्टराइज करके लिखना है, मींस फैक्टर की फॉर्म में लिखना है। तो फर्स्ट यहाँ पर दे रखा है a raise to the power 4 minus b raise to the power 4। तो इस टाइप से यहाँ पर दे रखा है। अब a raise to the power 4 को हम लिख सकते हैं ए स्क्वायर का होल स्क्वायर, ए स्क्वायर का होल स्क्वायर। और नेक्स्ट यहाँ पर इसको यहाँ पर हम लिख सकते हैं बी स्क्वायर का होल स्क्वायर। मैंने यहाँ पर इसको इस वे में क्यों लिखा, इसको लिखने का एक रीजन है। A square minus B square एक होती है हमारी आइडेंटिटी। तो ये इक्वल टू यहाँ पर होता है, फर्स्ट क्या होता है, इन दोनों को हमें प्लस करना होता है एंड इसके बाद हमें माइनस करना होता है इस टाइप से ब्रैकेट के अंदर। अब नेक्स्ट यहाँ पर, यहाँ पर हमारा ये है, यहाँ पर बी है, स्क्वायर यहाँ पर लगा हुआ है, तो सेम इसी आइडेंटिटी का इसमें हम यूज करेंगे। तो यहाँ पर first A square plus B square हम प्लस कर देंगे, देन इसके बाद हम माइनस कर देंगे, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर हमने माइनस यहाँ पर कर दिया। एंड यहाँ पर देखिए A square plus B square, इसको हम एज इट लिख देंगे। A square B, A square plus B square कोई भी हमारी आइडेंटिटी नहीं होती है, but A square minus B square हमारी है आइडेंटिटी। तो हम इसको अगेन लिख सकते हैं A plus B A minus B इस वे में। तो यहाँ पर हमारा ये फाइनल आंसर हो गया, फर्स्ट वाला हमारा फैक्टराइज हो गया। अब यहाँ पर हम करते हैं सेकंड वाला। यहाँ पर p to the power 4 दे रखा है, इसको हम लिख सकते हैं पी स्क्वायर का होल स्क्वायर। अब, अब यहाँ पर स्क्वायर के ऊपर स्क्वायर लगा है, मीन्स पावर के ऊपर पावर लगी है। इसका मतलब यहाँ पर ये है 2 की मल्टीप्लाई इस 2 से हो जाएगी, इस पावर की मल्टीप्लाई इस पावर से हो जाएगी, तो यहाँ पर 4 हो जाएगा। तो इसको मैंने इस वे में यहाँ पर लिख दिया है। और नेक्स्ट इसको हम लिख सकते हैं 81 को 9 इंटू नाइन, नाइन नाइन जब होता है 81, तो यहाँ पर 9 की पावर हम यहाँ पर 2 कर सकते हैं, 9 स्क्वायर हम इसको लिख सकते हैं, 9 स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए A square minus B square वाली आइडेंटिटी का इसमें यूज हो जाएगा, तो यहाँ पर ये हमारा ए हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। यहाँ पर स्क्वायर लगा हुआ है, तो फर्स्ट हमें क्या करना होता है, इन दोनों को प्लस करना होता है। तो यहाँ पर p square plus nine, then हमें माइनस करना होता है, पी स्क्वायर माइनस का 9 हो जाएगा इस तरह से। अब यहाँ पर पी स्क्वायर प्लस नाइन, अब यहाँ पर पी स्क्वायर, अब 9 को हम लिख सकते हैं 3 स्क्वायर इस टाइप से हम इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम थ्री की मल्टीप्लाई थ्री से कर देंगे तो यहाँ पर नाइन हो जाएगा, थ्री थ्री से होता है नाइन, तो यहाँ पर मैंने थ्री का स्क्वायर लिख दिया है, तो इसको हम यहाँ पर थ्री का स्क्वायर इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा नाइन, तो इस तरह से। तो यहाँ पर again A square minus B square वाली आइडेंटिटी का इसमें यूज होगा। तो यहाँ पर P square plus nine and यहाँ पर पी प्लस थ्री, इन दोनों को हमें पहले प्लस करना होता है, देन इसके बाद हमें माइनस करना होता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो पी माइनस थ्री, तो इस तरह से यहाँ पर ये सेकंड वाला फैक्टराइज हो जाएगा। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट करते हैं थर्ड वाला। तो यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर और नेक्स्ट माइनस इसको यहाँ पर हम लिख सकते हैं y प्लस जेड का होल स्क्वायर का होल स्क्वायर, इस तरह से यहाँ पर हो जाएगा। अब A square minus B square वाली आइडेंटिटी का इसमें यूज होगा। एक बार इन दोनों को हमें प्लस करना होता है, तो यहाँ पर x square plus y plus z का स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा। देन हमें क्या करना होता है, माइनस करना होता है, तो यहाँ पर हम माइनस करेंगे, तो यहाँ पर x square minus y plus z square इस टाइप से यहाँ पर ये हो जाएगा। इस टाइप से यहाँ पर हो जाएगा। ब्रैकेट मुझे यहाँ पर बड़ा वाला लगाना होगा, तो यहाँ पर इस तरह से ये हो जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर माइनस है, बस जो हम आइडेंटिटी पढ़ते हैं वो यहाँ पर इस टाइप से होती है, A square minus B square, उसमें माइनस होता है बीच में, तो हम इसको अगेन रिड्यूस कर सकते हैं। तो X square plus Y plus Z का होल स्क्वायर एंड ब्रैकेट एक क्लोज हो जाएगा, तो ये हमारा ए हो जाएगा। तो अगेन हमें क्या करना होता है, प्लस करना होता है, तो x plus y plus z हो जाएगा। देन इसके बाद हमें क्या करना होता है, माइनस करना होता है, और माइनस करेंगे इसको, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर नहीं एक्स आएगा एंड माइनस आएगा यहाँ पर वाई प्लस जेड, एक बार प्लस एक बार हमें माइनस करना होता है। अब यहाँ पर उसको हम सॉल्व करते हैं again, X square plus Y plus Z का होल स्क्वायर एंड ब्रैकेट हम क्लोज करेंगे इस टाइप से। अगेन यहाँ पर X plus Y plus Z यहाँ पर ये हो जाएगा। एंड यहाँ पर प्लस, इसके पहले प्लस का साइन था, तो प्लस वाला जो साइन होता है ब्रैकेट के अंदर जो नंबर्स हैं उनके साइन को इफेक्ट नहीं करता है, बट इससे पहले अगर साइन होता है माइनस का तो माइनस की अंदर एंट्री होती है, तो यहाँ पर माइनस की जो अंदर एंट्री होगी तो यहाँ पर जो आपको एक्सप्रेशन दे रखे हैं, यहाँ पर जो भी वेरिएबल्स दे रखे हैं वहाँ पर क्या होगा, उनका साइन चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर एक्स हो जाएगा माइनस का वाई, यहाँ हो जाएगा माइनस का जेड, इस टाइप से यहाँ पर ये हो जाएगा इस टाइप से। तो इसको हम चाहे ये वाला ब्रैकेट हटा सकते हैं इस तरह से, तो हमारा ये फाइनल आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आपको थर्ड वाले पार्ट का सोल्यूशन करना है। अब यहाँ पर हम फोर वाले पार्ट को सॉल्व करते हैं। तो फोर वाला पार्ट में यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, इसको यहाँ पर हम लिख सकते हैं एक्स माइनस जेड स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो हमें क्या करना होता है, एक बार प्लस करना पड़ेगा इसको। तो यहाँ पर ये वाली आइडेंटिटी हमारी यूज हो रही है, तो यहाँ पर X square plus X minus Z का whole square and bracket close. Again हमें क्या करना होता है, माइनस करना होता है, तो X square minus X minus Z का होल स्क्वायर इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर इसको हम अगेन यूज कर सकते हैं एंड इसको भी हम अगेन यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, इससे पहले हमने ई वाला यहाँ पर सॉल्व किया था, यहाँ पर एक्स था, यहाँ पर वाई था, यहाँ पर जेड था, तो यहाँ पर सारे जो वेरिएबल्स हैं अलग अलग हैं। एंड यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक्स एंड ई एक्स यहाँ पर मुझे सेम मिल रहा है, तो मैं क्या करूँगा, जब इसका स्क्वायर खोलूंगा, यहाँ पर ओपन करूँगा, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो X square and X square like term हो जाएगा, तो ये ऐड हो जाएंगे, तो इसको हम फर्दर कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर नेक्स्ट ये वाली A minus B whole square वाली आइडेंटिटी का इसमें यूज हो रहा है, इक्वल टू यहाँ पर होता है ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी, माइनस है तो यहाँ पर माइनस आता है, प्लस नहीं आता है, इसके लिए यहाँ पर माइनस आएगा एंड प्लस का बी स्क्वायर होता है इस टाइप से। तो ए यहाँ पर क्या है, एक्स है, तो मीन्स यहाँ पर एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, नेक्स्ट माइनस का टू ए बी आता है, ए यहाँ पर एक्स है, बी यहाँ पर जेड है, तो यहाँ पर टू एक्स जेड हो जाएगा और नेक्स्ट प्लस का बी स्क्वायर आता है, बी यहाँ पर जेड है तो यहाँ पर जेड स्क्वायर आ जाएगा। इस तरह से यहाँ पर ये हो जाएगा। और नेक्स्ट इसको यहाँ पर हम लिख सकते हैं, एक बार इनको प्लस करना है, देन उसके बाद हमें माइनस करना है, तो मैं प्लस करूंगा यहाँ पर, तो x plus x minus Z, तो जिस तरह से यहाँ पर है ये सेम रहेगा, प्लस में जब हम प्लस करते हैं तो साइन सेम रहता है। नेक्स्ट हम माइनस करेंगे इसको तो साइन चेंज हो जाएगा, तो यहाँ पर x माइनस, ये यहाँ पर x माइनस का x यहाँ पर माइनस का नहीं प्लस का है, तो ये हो जाएगा माइनस का, एंड z माइनस का है तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस का z, इस टाइप से यहाँ पर हो जाएगा। मैंने ये कैसे कि यहाँ पर मैं आपको सेपरेट करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पर ऐसे था ये टर्म, इसको हम x plus x plus x minus z इस टाइप से हम इसको लिखते हैं यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज करके। अब एक बार प्लस करके लिखते हैं एंड इसके बाद हम इसको माइनस करके लिखते हैं इस तरह से x minus x minus z, इस तरह से इसको हम लिखते हैं।
अब यहाँ पर देखिए प्लस जो होता है उस जो प्लस का साइन होता है किसी ब्रैकेट से पहले तो इफेक्ट नहीं करता है, वो जो साइन होते हैं उनको सेम रखता है। जब होता है माइनस का साइन तो क्या करता है, इफेक्ट करता है। जब माइनस अंदर एंट्री करेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जो प्लस का है वो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का, एंड जो माइनस का है वो यहाँ पर हो जाएगा प्लस का। हम यहाँ पर देखिए एक्स प्लस का था तो यहाँ पर हो गया माइनस का एक्स, और नेक्स्ट जेड यहाँ पर माइनस का था तो यहाँ पर ये प्लस का जेड हो गया। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, इनको सॉल्व करना है। तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और नेक्स्ट यहाँ पर क्या बचा, माइनस का two x z plus z square, इस तरह से यहाँ पर हो जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर एक्स प्लस एक्स यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स एंड माइनस का जेड आ जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर, एंड क्या बचा यहाँ पर ओनली जेड बच गया। तो इस तरह से ये फाइनल हो जाएगा फोर वाला पार्ट। तो इस तरह से आपको इन फोर पार्ट का सोल्यूशन करना है एंड इसका जो लास्ट पार्ट रह गया है फिफ्थ वाला वो हम सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर इसका हम लास्ट वाला पार्ट सॉल्व करते हैं। यहाँ पर दे रखा है a raise to power four minus two into में a square into b square plus b raise to the power four यहाँ पर दे रखा है। अब इसको हम लिख सकते हैं ए स्क्वायर का whole square minus two a square b square. अब इसको यहाँ पर हम लिख सकते हैं वी स्क्वायर का होल स्क्वायर इस तरह से। अब इसमें हम एक आइडेंटिटी का यूज करेंगे, वो यहाँ पर होती है a minus b whole square equal to यहाँ पर ए स्क्वायर माइनस का two a b plus b square. अब यहाँ पर जो ए स्क्वायर है वो यहाँ पर है, ये हमारा ए बन जाएगा, तो ए स्क्वायर का होल स्क्वायर यहाँ पर स्क्वायर लगा है तो हम ए स्क्वायर को ए मानेंगे यहाँ पर, और नेक्स्ट बी स्क्वायर है इसको हम बी मानेंगे यहाँ पर, एंड जो ए स्क्वायर वो हमारा ए है एंड बी स्क्वायर यहाँ पर हमारा बी हो जाएगा। तो यहाँ पर ये वाली आइडेंटिटी हमारी सेटिस्फाई हो रही है, तो यहाँ पर a square minus b square का यहाँ पर हो जाएगा होल स्क्वायर, इस टाइप से यहाँ पर हो जाएगा। अब यहाँ पर इसमें हम अगेन ये वाली आइडेंटिटी हम यूज कर सकते हैं, a square minus b square equal to होता है ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी होता है इस टाइप से। तो यहाँ पर हम अगेन यूज करते हैं यहाँ पर ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी एंड इसका यहाँ पर हो जाएगा होल स्क्वायर लगा हुआ है, अंदर वाले को हमने सेपरेट करके यहाँ पर लिख दिया है। एंड इसको हम अगेन लिख सकते हैं a plus b whole square, मैं दोनों तरफ अलग अलग स्क्वायर लगा देता हूँ, तो यहाँ पर यहाँ पर आ जाएगा a minus b whole square. तो इस तरह से ये वाला जो फिफ्थ वाला पार्ट है हमारा कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरह से आपको फिफ्थ वाला पार्ट का सोल्यूशन करना है। आई होप आपको question number 4 के सभी पार्ट का सोल्यूशन बहुत इजीली क्लियर हुआ होगा।